क्या हुआ जब कैदार नाथ यातरा पर जाती हुई बस गिरी खाई में उसके बाद महादेव का ऐसा चमतकार हुआ जिसे देख कर आपके भी होश उड़ जाएंगे नमशकार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों सची श्रद्धा से कमेंड बोक्स में जरूर लिख दे हर हर महादेव देवो के देव महादेव की महिमा और चमतकारों से कोन अवगत नहीं है सभी ने महादेव के चमतकारों के बारे में कभी न कभी तो सुना ही होगा ऐसा ही एक चमतकार हुआ बनारस में रहने वाले अंकित जी के साथ जिसे जानकर कोई भी हैरानी में पड़ जाएगा अंकित एक प्राइवेट कंपनी में नौकरी करता है वो बड़े ही लंबे समय से महादेव की पूजा अर्चना करता आ रहा है एक दिन अंकित ने अपने ओफिस के कुछ मित्रों के साथ महादेव के धाम कैदार नात जाने का निरने लिया अंकित के सभी मित्र भी इस बाद से सहमत हो गए वो कुल बारा लोग थे अंकित ने सभी के लिए एक छोटी बस यानि की ट्रेवलर मंगवाली थी जिसने बारा लोग बड़े ही आराम से बैट सकते थे अंकित दो दिन बाद अपने मित्रों के साथ रात को लगबग आठ बजे कैदार नात के लिए रवाना हो गया उन सभी का सफर कुछ दो दिनों का होने वाला था वो सभी बड़े ही भक्ती भाव से महादेव के जैकारे वे भजन गाते हुए आगे बढ़ते जा रहे थी देखते ही देखते उन सभी ने अपने पहले दिन का आधा सफर पूर्ण कर लिया था अगले दिन भी उनका भक्ती भाव महादेव के प्रती कम नहीं हुआ था दूसरे दिन का सूर्य अस्त हो चुका था और उस समय अंकित की बस जंगल से गुजर रही थी जंगल बड़ा ही सुनसान था दूर दूर तक एक भी व्यक्ती नजर नहीं आ रहा था अंकित को बस के ड्राइवर ने बताया कि यहां कुछ लुटेरे रहते हैं जो गाड़ियों को रोक कर लूट पार करते हैं सभी यह सुनकर काफी भैबित हो गए सभी ने बस के सारे खिड की दर्वाजे संभाले ताकि कोई अंदर ना घुस पाए तभी अचानक बस का टायर फटने की आवाज आती है टायर फटने के बाद बस खाई की तरफ चली जाती है और जा करके एक पेड से टकरा जाती है ड्राइवर ने नीचे उतर का देखा तो एक बड़ी सी लोहे की कील टायर में घुसी हुई थी जिसके कारण टायर पंचर हो चुका था सभी बहुत डर गए थी उन सभी को ड़ लगने लगा कि कहीं ये उन्हीं लुटेरों का काम तो नहीं सभी तुरंत ही बस में चड़ गए और खिड की दरवाजे फिर से बंद करके महादेव को याद करने लगे तभी वहाँ दो लुटेरे बस का दरवाजा तोड कर अंदर घुस गए ड्राइवर ने उन्हें रोकने का प्रयास किया तो उन्होंने ड्राइवर को धक्का मार कर बस के नीचे फ्रेक दिया और सभी के पैसे और सभी के पास से कीमती समान लूटने लगे सबसे पीछे बैठा हुआ अंकित महादेव को याद करता हुआ मदद की गुहार लगाता रहा कुछ ही देर में लुटेरे सभी से कीमती समान लूट कर भागने लगे तभी वहाँ पर एक अंजान व्यक्ति आया और उन लुटेरो को रोक कर सामान लोटाने को कहने लगा लुटेरा व्यक्ति सपर्ष मात्र से ही समीन पर गिर गया उसके हाथ पैर अकड़ गये ये देख दूसरा लुटेरा बहुत डर गया और सारा समान छोड़कर वहां से भाग खड़ा हुआ फिर ड्राइवर ने उस अंजान व्यक्ती से कहा कि बस तो खाई की तरफ चली गई है और टायर भी फट चुका है इस पर उस अंजान व्यक्ती ने उत्तर दिया कि आप यहीं इंतजार करें मैं किसी को सहायता के लिए लेकर आता हूँ किसी को समझ नहीं आया कि सुनसान जंगल के बीच ये व्यक्ती किसी को कैसे बुला कर लाएगा फिर भी सभी बस के अंदर बैट गए और उस व्यक्ती का इंतजार करने लगे और किसी को पता नहीं चला कि कैसे सभी की आँख लग गई कुछ 30 मिंट के बाद अंकित की आँख खुली उसने बस से नीचे उतर कर उस डगती को ढूडने का प्रयास किया परन्तु उसे वहाँ कोई नजर नहीं आया तभी उसकी नजर बस पर पड़ी जो की बिलकुल रोड पर खड़ी हुई थी और उसका पंचर भी अब ठीक हो चुका था ये देख अंकित आश्चर्या में पड़ गया अंकित ने भाग कर ड्राइवर को नीचे बुला कर पूछा कि ये बस रोड पर कैसे आ गई और ये टायर कैसे ठीक हो गया ड्राइवर को भी इसकी कोई जानकारी नहीं थी धीरे धीरे सभी बस के नीचे उतर आये और किसी को ये समझ नहीं आ रहा था कि ऐसे भयानक अंधेरे और सुलसान जंगल में वो व्यक्ति आया कहां से और आखिर वो था कोल साथ ही बस का पंचर कैसे ठीक हो गया अब अंकित समझ चुका था कि वो कोई साधारन मनुश्य नहीं था वो स्वयम महाधेव थी जिससे अंकित ने मदद की गुहार लगाई थी सभी ने हर हर महाधेव का जैजैकारा लगाया और कैदार नात की और निकल पड़े तो दोस्तों इस घटना के बारे में आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बोक्स में लिख करके जरूर से बताईएगा यदि आप भी महाधेव शिव के सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बोक्स में हर हर महाधेव लिखे बगार मज जाईएगा दोस्तों कहा जाता है कि इच्छा धारी नाग नागिन के पास कई आलोकिक शक्तियां होती हैं जिनका प्रियोग कर वो किसी भी समय किसी का भी रूप धारन कर सकते हैं इतना ही नहीं इच्छा धारी नाग नागिन अपनी शक्तियों की मदद से हम सब के बीच सामाने इनसान की तरहे रह सकते हैं इच्छा धारी नाग नागिन के पास एक ऐसा रत्न होता है जो किसी हीरे से भी बहुत कीमती होता है जिसे हम नाग मनी के नाम से जानते हैं के बदले की एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसे सुनकर आप भी हैरान रह जाओगी दोस्तो यदि आप भी भगवान शिव के सचे भक्त हैं तो कमेंट बोक्स में हर हर महादेव जरूर से लिख देना दोस्तो एक बार यूपी के गोरकपुर इलाके में एक नाग नागि हो तभी दोस्तो एक तेज रफतार से ट्रक आया और उस नाग को कुचल कर चला गया नागिन ये पूरी घटना अपनी आँखों से देखती रह गई जैसे ही नाग मरा नागिन तेजी से भागती हुई नाग के शरीर के पास आकर बैठ गई और अपना फन सड़क पर पटकन पटकते बेहोश हो गई ऐसे में वहां मौझूद लोगों ने उसके उपर पानी डाला तो वो फिर से होश में आ गई लेकिन वो अपने नाग को देखकर गुसे में आग बबूला हो गई और जोर जोर से फुकारे मारने लगी उस नागिन का ऐसा प्रकोप देखकर लग रह लेकिन अपने नाग के शरीर से दूर नहीं गई ऐसे में वहां मौझूद लोगों ने उस नाग के शरीर को उठा कर कहीं दूर फेकने का फैसला बनाया लेकिन नागिन किसी को भी उसके नजदीक नहीं आने दे रही थी दोस्तो इसके बाद नागिन फिर से अपने नाग के शरीर से लिपट गई, नाग की मृत्यू की वजह से सडक पर काफी जाम हो गया और लोगों का जमावडा शाम तक काफी बढ़ चुका था रात के समय उस नागिन ने भी रोते हुए अपने प्राण अपने नाग के शरीर से लिपट कर त्याग दिये दोस्तो इसके बाद वहां मौझूद लोगों ने उस नाग नागिन के जोड़े को दूर एक जंगल में एक स्थान पर दफन कर दिया माना जाता है उनके इस प्रेम को देख कर आज भी लोग उन्हें याद करते हैं हाला की नाग नागिन की ये घटना काफी भावुक है जिसको लोग आज भी नहीं भुला पाए हैं दोस्तो इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें अपने वाहन को ध्यान से चलाना चाहिए ताकि हमारी वजह से किसी बेजुबान और निर्दोष जीव को कोई नुकसान ना पहुचे दोस्तो आपकी इस घटना के बारे में क्या राय है नीचे कमेंट बोक्स में लिख करके जरूर से बताईए यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे एक लाइक करके अपने दोस्तों और रिष्टेदारों में इसे जादा से जादा शेयर करें महादेव शिव के सच्चे भक्त कमेंट बोक्स में हर हर महादेव अवश्य से बिग दीजिए आगे भी ऐसे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके पास वाले बैल आइकन को भी दबा लीजिए जल्द मुलाकात होगी आप से किसी अगली वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद